हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Bageshwar Dham study point पर। आज हम लोग डिस्कस करेंगे निशान जो होते हैं ना, ये प्लस और माइनस, ये एक्चुअल में समझ में नहीं आते कि कहाँ पे कौन सा निशान आना है, प्लस आना है या माइनस आना है। और अगर जो ये समस्या आपकी भी है, आपके भी समझ में अगर जो निशान नहीं आते हैं, प्लस माइनस के चक्कर में उलझे हो, तो ये वीडियो कंप्लीट वॉच कर लीजिएगा। इसके बाद ये समस्या आपकी ख़त्म होने वाली है जड़ से, ठीक है। तो देखिए, जो निशान होते हैं ना, ये दो रूप में मिलते हैं हमको। इनको जो हमें चेंज करना पड़ता है प्लस और माइनस को आपस में, तो ये हम दो प्रकार से चेंज करते हैं। पहले कर लेते हैं हम गुणा के रूप में, पहले इनकी बात कर लेते हैं। तो फर्स्ट टाइप में निशान जो हमको क्या मिलेंगे, ये गुणा के रूप में मिलेंगे, यानी दो संख्याओं के बीच में जब गुणा होगा, जैसे दो बार प्लस लगा है, उनके बीच में गुणा का निशान जब आएगा, फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने ये लिखा है, गुणा के रूप में क्या होगा, प्लस और प्लस, इनके बीच में अगर जो गुणा आ रहा है तो परिणाम हमेशा क्या रहेगा, प्लस का ही रहेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने यहाँ पे लिख लिया प्लस पाँच and multiply by plus five, यानी प्लस पाँच गुणे प्लस पाँच, तो जब इनकी गुणा करोगे तो क्या रहेगा, प्लस प्लस हमेशा प्लस में ही आएगा, यानी ये जो संख्या हो जाएगी कितनी हो जाएगी, प्लस की पच्चीस हो जाएगी। ओके, एक एग्जाम्पल और देखो, जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया प्लस का छः मल्टीप्लाई बाई प्लस सिक्स, यानी प्लस का छः और गुणे दोनों तरफ प्लस है, तो क्या रहेगा, ये संख्या जो है ना प्लस में रहेगी, कितनी रहेगी, छः छाक छत्तीस, थर्टी सिक्स, ठीक है। अब देखो बात करते हैं इसकी, यानी दो माइनस के निशानों के बीच में अगर जो गुणे का निशान हो, ठीक है, दो माइनस के निशान, जैसे एक एग्जांपल देखते हैं, जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया माइनस का छः, कितना लिख लिया, माइनस का छः, और गुणे में क्या करना है, माइनस का सात कर लेते हैं। देखो ये माइनस का साइन है, इधर भी माइनस का साइन है, लेकिन इनके बीच में गुणे का साइन पड़ गया। तो जब दो माइनस के निशानों के बीच में गुणे का साइन हो तो परिणाम क्या मिलेगा हमको, प्लस में मिलेगा, ठीक है। माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस में चेंज हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, छः सत्ते बयालीस, आंसर क्या आ जाएगा, प्लस का बयालीस, ठीक है। अब तो ये दो कंडीशंस तो सेम है, इनको याद रखना आसान है कि जब गुणा के रूप में हो और समान निशान हो तो हमेशा प्लस मिलेगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इस थर्ड वाले टाइप की। थर्ड वाले में क्या कह रहा है कि गुणा हो बीच में और एक तरफ माइनस हो एक तरफ प्लस हो तो हमेशा माइनस मिलेगा, माइनस चाहे पहले हो चाहे बाद में हो। देखो कितना आसान है, अगर जो दोनों समान है तो प्लस में आएगा, विपरीत है मतलब एक माइनस है और एक माइनस है, एक माइनस है और एक प्लस है, तो क्या आएगा, माइनस में आएगा। देखो जैसे यहाँ पे लिखा है माइनस और प्लस, बीच में हमने मान लिया गुणा है, जैसे मान लिया यहाँ पे एक संख एक संख्या जो है ना कितनी है, पांच है माइनस की, और दूसरी तरफ है छः, प्लस की, ठीक है। तो माइनस प्लस क्या दर्शा रहा है, माइनस दर्शा रहा है, तो जो परिणाम मिलेगा वो किस में मिलेगा, माइनस में मिलेगा, ठीक है। देखिए और इसमें क्या लिखा है, जैसे जो इसकी फोर्थ कंडीशन हो सकती है तो इसमें क्या हो सकता है, प्लस जो है वो पहले हो सकता है, माइनस बाद में हो सकता है, तब भी क्या मिलेगा, माइनस। फॉर एग्जाम्पल इसको जरा इरेज कर लेते हैं। तो कंडीशन नंबर फोर में क्या है, देखो ये दोनों सेम ही तो है, इसमें माइनस पहले है और प्लस बाद में है, इसमें प्लस बाद में है माइनस पहले है, यानी विपरीत निशान जो भी आएगा तो आपको परिणाम मिलेगा वो माइनस में मिलेगा। देखो जैसे यहाँ पे हमने लिख लिया प्लस का फाइव और मल्टीप्लाई बाई माइनस का टू, ठीक है, प्लस पहले हो गया माइनस बाद में हो गया, बीच में गुणा है, तो परिणाम किस में मिलेगा, माइनस में। क्या आ जाएगा, माइनस का टेन, ठीक है, क्लियर है। तो याद रख लो इनको, दोनों समान हो मतलब दोनों प्लस प्लस में हो, बीच में गुणा का निशान हो तो प्लस रहेगा, और विपरीत हो, एक माइनस एक माइनस हो और एक प्लस हो, तो विपरीत होने पर दोनों कंडीशनों में क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। अब समस्या पड़ती इन निशानों में जिनके बीच में मल्टीप्लाई का निशान नहीं होता है, जिनके बीच में गुणा नहीं होता है। अब इनके बारे में हम लोग बात करेंगे। देखिए तो पहले क्या लिखा है, जोड़ या घटाने के रूप में हो, कुल मिला के इनके बीच में जब गुणे का निशान गायब हो, जैसे हमने यहाँ पे लिखा प्लस का पांच एंड लिखा प्लस का सेवन, ठीक है। देखो दोनों निशान हो गए प्लस और प्लस, इनके बीच में गुणा नहीं है, तो क्या कह रहा है, रिजल्ट क्या मिलेगा, प्लस में जो संख्या आएगी वो क्या आएगी, प्लस में आएगी, और जो रिजल्ट करना है वो क्या करना है, जोड़ देना है। दोनों अंकों को, दोनों संख्याओं को क्या कर देना है, जोड़ देना है। कब जोड़ देना है, जब दोनों निशान प्लस के मिले। तो ये प्लस प्लस क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और सात पांच कितना हो जाएगा, बारह, ठीक है। फर्स्ट कंडीशन क्लियर, समझ में आया। एक एग्जांपल और देखो, जैसे दूसरा हमने लिख लिया प्लस का बीस और प्लस का दस और प्लस का तीस, तीनों प्लस के हो गए, बीच में गुणा तो नहीं है, तो जो रिजल्ट मिलेगा वो प्लस में मिलेगा, और तीनों निशानों को जोड़ देना है, यानी दस बीस और दस तीस और तीस कितना हो गया, सिक्सटी, ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब ये टाइप सेकेंड जो कह रहा है, ये क्या कह रहा है कि जब दोनों माइनस निशान हो, दो हो या दो से ज्यादा हो, तो क्या करना है, निशान तो माइनस का आएगा लेकिन जुड़ जाएगा, जो अपने टर्म होंगे वो हम जोड़ देंगे। कैसे, देखो जैसे हमने लिख लिया माइनस दो माइनस तीन माइनस दो, ठीक है ना, और फिर माइनस तीन माइनस चार माइनस चार, तो देखो कितने निशान लगा दिए, एक दो तीन चार, ठीक है।
चारों जगह माइनस है, चार जगह हो, दो जगह हो, पांच जगह हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर जो सभी माइनस के हैं तो निशान तो माइनस का ही लगेगा, लेकिन सभी टर्म जो होंगे वो हम क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे। दो दो चार तीन सात, सात चार कितना हो गया, ग्यारह। ये इसका आंसर हो गया। इस प्रकार से आप इसको याद रख रख सकते हैं। अगर जो दोनों प्लस प्लस के हैं तो निशान प्लस का रहेगा, जुड़ जाएगा। दोनों माइनस के हैं या तीनों माइनस के हो या चार हो, कितने भी हो, परिणाम लेकिन सेम रहना चाहिए। अगर जो तीनों माइनस के हैं, चारों माइनस के हैं तो माइनस आएगा और जुड़ जाएगा, घटाएंगे नहीं इनको, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया नंबर चार, नंबर चार पे लिख दिया हमने माइनस का बीस और माइनस का तीस, तो इनका रिजल्ट क्या मिलेगा, माइनस का पचास, जुड़ गया, लेकिन निशान किसका लगा, माइनस का, ठीक। अब तीसरे वाले जो तीसरी कंडीशन है इसकी बात करते हैं। तो कंडीशन थर्ड में क्या है, एक माइनस है और एक प्लस में क्या होगा। देखो ये बता रहा है कि जब ऐसी सिचुएशन हो, एक निशान माइनस का हो एक प्लस का हो, तो बराबर में हमको माइनस या प्लस दोनों में से कोई भी मिल सकता है। डिपेंड क्या करेगा, कौन सा निशान मिलेगा, जिस संख्या का निशान बड़ा होगा, यानी बड़ी संख्या का निशान लगेगा, और जो परिणाम निकलेगा वो क्या निकलेगा, घटेगा। यानी इन दोनों कंडीशनों में हम दोनों को जोड़ देते थे, दोनों को या तीनों को या जितने भी संख्याएं होते थे, लेकिन इसमें क्या करेंगे, हम घटाएंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे दो संख्या हमने लिख ली, एक लिख लिया माइनस का टेन और दूसरा लिख लिया प्लस का बीस, ठीक। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, देखो क्या कह रहा है कि घटाएंगे और निशान किसका लगाएंगे, बड़ी संख्या का, जो बड़ी संख्या होगी। तो बड़ी संख्या का निशान क्या है, प्लस है, प्लस वाली बड़ी संख्या है ना, तो यहाँ पे क्या मिलेगा, प्लस मिलेगा। और हल करके क्या लिखना है, घटा के लिखना है। तो बीस से दस माइनस करोगे क्या बचेगा, दस। देखो बहुत ही आसान है ना। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे हमने यहाँ पे लिख लिया सात और प्लस का लिखा है दो। अब क्या होगा, निशान बड़ी संख्या का लगाएंगे, घटाना पड़ेगा मगर निशान बड़ी संख्या का लगेगा। तो पांच जो सॉरी पांच नहीं सात है ना, माइनस का है दो, प्लस का है, बड़ी संख्या कौन सी है, बड़ी कौन कौन सा निशान बड़ा है, सात वाला बड़ा है, तो निशान तो बड़ा वाला आ जाएगा। अब सात से दो घटा लेंगे तो क्या बचेगा, पांच, ठीक, ये हो गया। अब इसकी बात कर लेते हैं, चार नंबर पे क्या हो सकता है, हो सकता है प्लस पहले आ जाए माइनस बाद में आ जाए, तो क्या है, कुछ नहीं है, तो प्लस वाली संख्या पहले लिख लेते हैं हम। जैसे हमने यहाँ पे लिख लिया प्लस का तीस माइनस का बीस, तो ये तो और भी आसान है, बड़ी संख्या का साइन लगाओ, जो बड़ी संख्या है ना उसका निशान लगाओ और माइनस करके लिख दो, तो तीस से बीस निकाल दो, कितना बचा, दस, ठीक है। तो इस प्रकार से हम निशानों को याद रख सकते हैं ताकि कभी भी गलती ना हो। अच्छा, एक से ज्यादा निशान हो जाए, जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया माइनस दस माइनस बीस प्लस बीस, ठीक है, माइनस दस। तो ये तो यहाँ पे फिर BODMAS का नियम लगेगा। BODMAS समझते हो ना, यानी ऐसी कंडीशन में क्या करना है, पहले जोड़ना है फिर घटाना है। तो जोड़ने वाले इसमें देखो एक ही निशान है ना प्लस का, तो पहले इसे लिख लेंगे बीस और ये दोनों जोड़ लेंगे, ये तो प्लस का बीस हो गया, ये दोनों जोड़ लो तो कितना हो गया, माइनस का तीस हो गया। अब प्लस माइनस माइनस, ठीक है, तो घटा घटा लेंगे, निशान बड़ी संख्या का लगेगा, बड़ी संख्या कौन सी है, तीस है, तो इसका निशान माइनस है तो ये निशान लगेगा, बीस से तीस घटा लेंगे तो क्या बचा, दस, ये हो गया। ठीक, तो I hope कि ये आप लोगों की समझ में आया होगा। तो thank you for watching.